Hello students, good morning. आज हम पढ़ेंगे त्रिकोणमितीय अनुपात। सबसे पहले हमारे पास है त्रिकोणमितीय अनुपात में एक समकोण त्रिभुज ए बी सी एक सम, समकोण त्रिभुज है जिसमें बी कोण 90 डिग्री है, ये है 90 डिग्री। हम ए और सी और बी, इसमें से बी सी आधार है त्रिभुज के लिए, ए बी लंब है और ए सी हो जाएगा कर्ण। मान लेते हैं कोण सी यहाँ पे थीटा है, तो अभी हम सबसे पहले देखेंगे sine, cos, tan, cosec, sec और कोट का एक दूसरे में कन्वर्जन क्या होता है, एक दूसरे में बदलना कैसे होता है। साइन थीटा होता है यहाँ पे one upon cosec theta, sine theta होता है एक बटे कोसेक थीटा और कोस थीटा होता है one upon sec theta. Tan theta बराबर हो जाएगा एक बटे कोट थीटा और यही टेन थीटा बराबर होता है sine theta upon cos theta भी। इसी तरीके से हमने जैसे देखा कि साइन थीटा बराबर वन अपॉन कोसेक थीटा होता है, तो कोसेक थीटा बराबर हो जाएगा वन अपॉन साइन थीटा, ये हो जाएगा one upon sine theta. M cos theta बराबर होता है एक बटे सेक थीटा, तो सेक थीटा हो जाएगा एक बटे cos theta. Cot theta, cot theta निकालने के लिए हम यहाँ देखेंगे टेन थीटा बराबर होता है एक बटे कोट थीटा, तो कोट थीटा बराबर हो जाएगा एक बटे टेन थीटा और साइन और कोस के रूप में ये हो जाएगा sine theta upon cos theta, sine theta upon cos theta. तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं हमको त्रिकोणमितीय अनुपात पढ़ने के लिए, ये है sine theta, cos theta, tan theta, इनका एक दूसरे में कन्वर्जन, कि एक दूसरे में रूपांतरण कैसे होता है। जैसे साइन थीटा और कोस, कोसेक थीटा में क्या संबंध होता है, तो साइन थीटा बराबर होता है एक बटे कोसेक थीटा, कोस थीटा बराबर होता है एक बटे सेक थीटा, टेन थीटा बराबर होता है एक बटे कोट थीटा और इसी को बोलते हैं sine theta upon cos theta भी। इसी तरीके से कोसेक थीटा बराबर हो जाएगा एक बटे साइन थीटा, सेक थीटा बराबर एक बटे कोस थीटा और कोट थीटा बराबर एक बटे टेन थीटा या फिर sine theta upon cos theta. इसके बाद में हम देखेंगे कि लंब आधार व कर्ण के रूप में त्रिकोणमितीय अनुपातों को कैसे लिखते हैं। तो हमारे पास यहाँ है ए बी लंब है, बी सी आधार है और ए सी कर्ण है, तो इनको हम त्रिकोणमितीय अनुपातों के रूप में कैसे लिखेंगे। सबसे पहले लिखते हैं साइन थीटा को।
साइन थीटा हो जाएगा लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण, और इसी को भुजाओं के रूप में लिख सकते हैं ए बी बटे ए सी। तो ये आ जाएगा ए बी बटे ए सी। जैसा कि हमने यहाँ से पढ़ा साइन थीटा और कोसेक थीटा एक दूसरे के उल्टे होते हैं, तो यहीं से लिख देते हैं हम कोसेक थीटा क्या होगा। कोसेक थीटा बराबर हो जाएगा कर्ण बटे लंब, साइन का उल्टा पढ़ेंगे इसको, कर्ण बटे लंब, तो ये हो जाएगा कर्ण बटे लंब, या फिर भुजा के रूप में ए सी अपॉन ए बी। अब नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास कि कोस थीटा क्या होगा भुजाओं के रूप में। कोस थीटा बराबर हो जाएगा आधार बटे कर्ण, तो यहाँ पे लिखते हैं हम आधार अंश में और हर में लिखते हैं कर्ण, आधार बटे कर्ण। यहाँ पे आधार जो है बी सी है, तो बी सी बटे ए सी हो जाएगा इसका भुजाओं के रूप में, तो बी सी बटे ए सी। जैसा कि हमने देखा कि कोस थीटा और सेक थीटा एक दूसरे के उल्टे होते हैं, तो यहाँ से सेक थीटा आ जाएगा। सेक थीटा के लिए पढ़ेंगे यहाँ से कर्ण बटे आधार, तो ये हो जाएगा कर्ण बटे आधार। भुजाओं के रूप में लिखेंगे तो ये हो जाएगा ए सी अपॉन बी सी। इसी तरीके से टेन को लिखेंगे तो टेन थीटा बराबर हो जाएगा, टेन थीटा होगा लंब बटे आधार, मतलब कि ए बी बटे बी सी। तो ये लिखेंगे हम लंब बटे आधार, लंब बटे आधार ए बी बटे बी सी। और कोट थीटा और टेन थीटा एक दूसरे के उल्टे होते हैं यहाँ से, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कोट थीटा बराबर हो जाएगा, कोट थीटा बराबर आधार बटे लंब, आधार बटे लंब, जिसको हम लिख सकते हैं B C upon A B. तो हमारे पास ये आ चुका है कि त्रिकोणमितीय अनुपातों का एक दूसरे में क्या संबंध होता है और लंब आधार और कर्ण के रूप में sine theta, cos theta, tan theta and cot sec and cosec को हम कैसे लिख सकते हैं। तो एक बार आप ये नोट डाउन कीजिए, फिर इसके आगे बढ़ते हैं। तो स्टूडेंट्स, आगे आपको एक सारणी दिखाई दे रही होगी जो कि स्क्रीन पे है आपकी, जिसमें लिखा है sine theta, cos theta, tan theta Cot theta, sec theta and cosec theta के लिए जीरो डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री और नब्बे डिग्री के लिए अलग अलग मान कैसे प्राप्त करेंगे। तो एक बार आप ये सारणी देख सकते हैं। इसके बाद में हम देखेंगे कि हम इसको कैसे निकालें। तो स्टूडेंट देखिए, हमारे पास ये सारणी है, साइन थीटा जीरो डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री, नब्बे डिग्री, इसी तरीके से बाकी सभी त्रिकोणमितीय अनुपात है। तो हम देखेंगे कि सारणी कैसे बनाते हैं, जो आपने अभी थोड़ी देर पहले स्क्रीन पे देखी थी। यहाँ पे इसको बनाने के लिए हम देखते हैं, हम क्या करेंगे, जीरो से चार तक गिनती लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखते हैं हम जीरो से चार तक गिनती, जीरो, एक, दो, तीन और चार। इन सभी को चार से भाग दे देंगे। चार से भाग दे रहे हैं, जीरो बटे चार, एक बटे चार, दो बटे चार, तीन बटे चार और ये आ जाएगा चार बटे चार। अब क्या करना है, इन सब का वर्गमूल ले लेना है आपको। तो यहाँ पे वर्गमूल लेंगे तो ये आ जाएगा वर्गमूल, वर्गमूल के अंदर और ये बाहर आ गया। अब इसके बाद में क्या करना है आपको, इनको हल करके और वर्गमूल को से बाहर निकाल लेनी है संख्या, अगर कोई पूर्ण वर्ग संख्या है और नहीं है तो उसको वर्गमूल के अंदर ही लिखे रहने देना। तो जीरो बटे चार, ये जीरो हो जाएगा, जीरो बटे चार जीरो, तो जीरो का वर्गमूल हो जाएगा जीरो। ऐसे ही एक का वर्गमूल एक और चार का वर्गमूल आ जाएगा दो, तो ये आ जाएगा एक बटे दो। यहाँ पे ये दो एकम दो एंड दो दूनी चार, दो एक बटे दो, तो एक का वर्गमूल एक आएगा और दो वर्गमूल में ही रह जाएगा, तो एक आ जाएगा, ये आ जाएगा एक बटे रूट में वर्गमूल में दो। उसी तरीके से ये आ जाएगा वर्गमूल में तीन, रूट तीन बटे दो, और ये चार एकम चार एक बार कटेगा और एक का वर्गमूल आ जाएगा एक। तो ये जो सब मान आए हैं जीरो, एक बटा दो, एक बटा रूट दो, रूट तीन बटे दो और एक, ये है क्रमशः साइन जीरो का मान, साइन तीस का मान, साइन पैंतालीस का मान, साइन साठ का मान और साइन नब्बे का मान। तो इनको लिख देते हैं हम साइन के कॉलम में। तो यहाँ पे लिखते हैं ये जीरो, यहाँ पे तो आ जाएगा जीरो, तो साइन जीरो का मान आ गया जीरो, साइन तीस का मान आ जाएगा एक बटा दो, साइन पैंतालीस का मान आ जाएगा एक बटा रूट दो, साइन साठ का मान आएगा रूट तीन बटे दो और साइन नब्बे का मान आ जाएगा एक। इसके बाद में आपको क्या करना है, इनको उल्टे क्रम में लिख देना है तो कोस के मान प्राप्त हो जाएंगे। तो यहाँ से एक से लिखना स्टार्ट करेंगे, एक रूट तीन बटे दो, एक बटा रूट दो, एक बटा दो और ये सबसे लास्ट में आ जाएगा जीरो। और जैसा कि हमने पढ़ा थोड़ी देर पहले त्रिकोणमितीय अनुपातों का एक दूसरे में संबंध, वहाँ से देखा था हमने टेन थीटा बराबर होता है Sine theta upon cos theta, मतलब कि साइन थीटा का जो मान होगा उसमें कोस थीटा के मान का भाग दे देंगे तो हमको टेन थीटा का मान प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ से हम निकालते हैं कि साइन थीटा टेन जीरो का मान आएगा, साइन जीरो में कोस जीरो का भाग दे देंगे तो जीरो बटे एक, तो ये आ जाएगा जीरो। ऐसे ही एक बटे दो में भाग देंगे रूट तीन बटे दो का, तो ये आ जाएगा एक बटे रूट तीन, और एक बटे रूट दो का एक बटा रूट दो में भाग देंगे तो ये आ जाएगा एक, ये आएगा रूट तीन, और ये आएगा एक बटा जीरो, इसको बोलते हैं अनंत, और इसको लिखते हैं इससे। इसके बाद में हमने पढ़ा था टेन थीटा और कोट थीटा एक दूसरे के उल्टे होते हैं, तो यहाँ से यहाँ से ये मान रखना स्टार्ट करेंगे तो ये आ जाएगा अनंत, ये आ जाएगा रूट तीन, एक, कोट साठ का मान आ जाएगा एक बटा रूट तीन, कोट नब्बे का मान आ जाएगा जीरो। अब देखते हैं दोस्तों, सेक थीटा जो होता है कोसेक कोस थीटा का उल्टा होता है, तो एक का उल्टा एक ही होगा, रूट तीन बटे दो का उल्टा दो बटे रूट तीन आ जाएगा, एक बटे रूट दो का उल्टा हो जाएगा दो, ये रूट दो और ये दो हो जाएगा, और एक बटे जीरो लिखेंगे तो एक बटे जीरो हमने देखा यहाँ से ये अनंत होता है, तो यहाँ पे लिख देते हैं एक बटा जीरो बराबर अनंत। ऐसे ही कोसेक थीटा जो होता है वो साइन थीटा का उल्टा होता है, तो यहाँ पे एक बटा जीरो लिखेंगे तो ये फिर से यहाँ पे अनंत आने वाला है, तो ये हो जाएगा अनंत, और ये आ जाएगा दो, ये रूट दो, और यहाँ पे आ जाएगा दो बटे रूट तीन, और ये आ जाएगा एक। तो दोस्तों इस तरीके से देखा कि हमने ये सारणी जो है बहुत ही आसानी के साथ बना ली है। बस आपको ये ध्यान रखना है, इसको मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, जीरो से चार तक गिनती लिखनी है, सब में चार का भाग देना है, उसके बाद में वर्गमूल ले लेना है और वर्गमूल लेके हल करेंगे तो इनके मान जो प्राप्त होंगे जीरो, एक बटा दो, एक बटा रूट दो, रूट तीन बटे दो और एक, ये क्रम से साइन जीरो, साइन तीस, साइन पैंतालीस, साइन साठ और साइन नब्बे के मान होंगे। एक बार आप इसको नोट डाउन कीजिए, फिर इसके बाद में हम देखते हैं कि इन मानों की हेल्प से हम क्वेश्चंस को कैसे सोल्व करेंगे। तो कुछ एग्जाम्पल्स लेंगे, उसके बाद में हम प्रश्नावली पे आएंगे। तो एक बार आप इसको नोट डाउन कीजिए, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो स्टूडेंट्स अब हम कुछ देख, देखते हैं त्रिकोणमितीय अनुपात से संबंधित कुछ एग्जाम्पल्स। तो इन एग्जाम्पल्स में हमारे पास है पहला एग्जाम्पल जिसमें लिखा है टेन स्क्वायर साठ प्लस तीन कोस स्क्वायर तीस का मान ज्ञात कीजिए। तो पहले क्वेश्चन हो गया टेन स्क्वायर साठ डिग्री प्लस तीन कोस स्क्वायर तीस डिग्री।
टेन स्क्वायर साठ, टेन स्क्वायर साठ का मतलब है टेन साठ का मान और उसका स्क्वायर करना है, तो टेन साठ का मान होता है रूट तीन और इसका स्क्वायर कर देते हैं प्लस तीन। कोस स्क्वायर तीस, कोस स्क्वायर तीस का मान हम निकालेंगे तो कोस तीस का मान रख के उसका स्क्वायर करना है, तो कोस तीस का मान हो जाएगा रूट तीन बटे दो और इसका कर दिया स्क्वायर, ये आ गया तीन का स्क्वायर, तो इसको लिख सकते हैं रूट तीन गुना रूट तीन प्लस तीन, इसको भी लिख देते हैं रूट तीन बटे दो और रूट तीन बटे दो। यहाँ से हमारे पास रूट तीन गुना रूट तीन करेंगे तो हमारे पास तीन आ जाएगा, तो ये आ गया तीन प्लस तीन गुना, यहाँ से भी तीन गुना तीन, रूट तीन गुना रूट तीन करेंगे तो ये आ जाएगा तीन और ये दो गुना दो चार आ जाएगा। तो इस तरीके से ये बन के आएगा हमारे पास तीन प्लस नौ बटे चार, इसमें एलसीएम लेंगे हम चार, चार एलसीएम लेंगे तो ये आ जाएगा चार तीन बारह प्लस नौ बराबर इक्कीस बटे चार। तो पहले क्वेश्चन का आंसर हो गया हमारे पास इक्कीस बटे चार। अब देखते हैं next question, question number second. इसी एग्जाम्पल में है साइन साठ कोस तीस प्लस कोस साइन तीस कोस साठ का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे लिखते हैं solution of question number example number two. ये है साइन साठ कोस तीस प्लस कोस साठ साइन तीस। साइन साठ का मान आ जाएगा रूट तीन बटे दो, कोस तीस का मान भी रूट तीन बटे दो ही होता है, तो ये लिख दिया रूट तीन बटे दो प्लस कोस साठ, कोस साठ का मान होता है एक बटे दो और साइन तीस का मान एक बटे दो। यहाँ से जैसे हमने पहले एग्जाम्पल में देखा रूट तीन गुना रूट तीन बराबर तीन आता है, तो ये आ जाएगा तीन बटे चार, दो गुना दो चार प्लस एक गुना एक एक और दो गुना दो बराबर चार। तो चार इसमें एलसीएम लेने पे, लघुत्तम लेने पे यह आ जाएगा तीन प्लस एक, तो ये चार बटे चार बराबर एक, एक हो जाएगा हमारा आंसर। हाँ तो स्टूडेंट्स अब हम देखते हैं एग्जाम्पल नंबर तीन। इसमें दिया है सिद्ध कीजिए कि चार साइन तीस साइन स्क्वायर साठ प्लस तीन कोस साठ कोस पैंतालीस बराबर है दो सेक स्क्वायर पैंतालीस माइनस कोसेक स्क्वायर नब्बे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड पार्ट, तो इसको बोलते हैं लेफ्ट हैंड साइड और इसको बोलते हैं राइट हैंड साइड। तो ये आ गया हमारे पास चार साइन तीस डिग्री साइन स्क्वायर साठ प्लस तीन कोस साठ डिग्री टेन पैंतालीस। यह आ जाएगा फोर, साइन तीस का मान होता है एक बटा दो, कोसेक साइन स्क्वायर साठ, साइन स्क्वायर साठ साइन साठ का मान रूट तीन बटे दो और इसका स्क्वायर कर देंगे, स्क्वायर कर दिया, प्लस तीन कोस साठ, कोस साठ का मान होता है एक बटे दो और टेन पैंतालीस का मान एक होता है, जैसा कि हमने देखा पहले एग्जाम्पल से भी रूट तीन का स्क्वायर होता है तीन, तो ये हो जाएगा चार गुणा एक बटा दो गुणा तीन बटे दो का स्क्वायर चार, तो ये चार लिख देते हैं, प्लस और ये हो जाएगा तीन बटे दो, तीन एकम तीन और दो हर में आ जाएगा। यहाँ से ये कट जाएगा, चार से चार कट जाएगा, तो ये आ जाएगा तीन बटे दो प्लस तीन बटे दो, ये बराबर हो जाएगा दो एल सी एम, तो तीन प्लस तीन ये आ जाएगा छः बटा दो बराबर तीन, इसको लिख देते हैं एक। अब देखते हैं हम लेफ्ट हैंड साइड जैसे देखा हमने, ये एल एच एस था। अब देखते हैं R H S, R H S से आर एच एस हमारे पास है टू सेक स्क्वायर पैंतालीस, टू सेक स्क्वायर पैंतालीस डिग्री माइनस कोसेक स्क्वायर नब्बे डिग्री। तो दो सेक स्क्वायर पैंतालीस, सेक स्क्वायर पैंतालीस, सेक पैंतालीस का मान होता है रूट दो, तो इसका स्क्वायर कर देते हैं, माइनस कोसेक स्क्वायर नब्बे, इसका मान एक, तो ये हो जाएगा दो गुणा रूट दो का स्क्वायर आ जाएगा दो माइनस एक, तो चार माइनस एक बराबर आएगा तीन, इसको बोल देते हैं दो। तो एक और दो से हम क्या पाते हैं कि दोनों का मान बराबर है, अतः ये सिद्ध हो चुका है कि लेफ्ट हैंड साइड पार्ट बराबर है राइट हैंड साइड पार्ट। तो यहाँ से हम लिखते हैं एक व दो से, एक व दो से हमारे पास क्या आ चुका है कि एल एच एस बराबर है आर एच एस, और ये हमने सिद्ध कर दिया है, यहाँ पे लिख देते हैं इति सिद्धम। क्वेश्चन नंबर चार में दिया है, सॉल्यूशन करते हैं क्वेश्चन नंबर चार का। Solution of question number four is, यहाँ पे दिया है कोस पैंतालीस बटे सेक तीस प्लस कोसेक तीस का मान ज्ञात कीजिए। कोस पैंतालीस, कोस पैंतालीस का मान होता है एक बटे रूट दो, सेक तीस, सेक तीस का मान आ जाएगा दो बटे रूट तीन और कोसेक तीस का मान आ जाएगा दो। इनको हम लिखते हैं, इसके बाद सोल्व करते हैं तो नीचे जो दो बटे रूट तीन प्लस दो है इसके लिए एलसीएम ले लेते हैं लघुत्तम, तो ये आ जाएगा रूट तीन और दो प्लस दो रूट तीन ऐसे आ जाएगा। अब क्या करते हैं इसमें हम यहीं पे कर लेते हैं इनको, ये तीन जाएगा सबसे ऊपर एक के पास, सॉरी ये रूट दो था, तीन जाएगा रूट एक के पास तो ये रूट तीन हो जाएगा बटे रूट दो, और इन दोनों में से पहले ऐसे ही लिख देते हैं दो प्लस दो रूट तीन। इसके बाद में क्या करते हैं, रूट तीन बटे इसमें से दो कॉमन ले लेते हैं तो ये बन जाएगा दो रूट दो और एक प्लस रूट तीन। अब कर देते हैं इसका रैशनलाइजेशन, मतलब कि परिमेयकरण। तो परिमेयकरण करेंगे तो यहीं पे करते हैं, तो ये आ जाएगा रूट तीन रूट तीन माइनस एक बटे रूट तीन माइनस एक, ये बन जाएगा रूट तीन और रूट तीन माइनस एक बटे दो रूट दो। यहाँ से ये क्या बनेगा, रूट ए प्लस बी और ए माइनस बी बन रहा है तो A square minus B square बन जाएगा, A square minus B square बनेगा। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कि रूट तीन का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर बराबर, यहाँ पे क्या करते हैं रूट दो से ऊपर नीचे गुणा कर देते हैं। तो रूट दो से ऊपर नीचे गुणा करेंगे तो रूट दो गुणा रूट तीन बन जाएगा और रूट तीन माइनस एक पहले से है ही हमारे पास, तो ये बन जाएगा रूट दो से ऊपर नीचे गुणा किया तो रूट दो यहाँ भी आ जाएगा, तो दो रूट दो तो पहले से ही था, इसको रूट दो से गुणा और कर दिया है और यहाँ से आ गया ये रूट तीन का स्क्वायर तीन माइनस एक, तो ये आ जाएगा तीन माइनस एक, ये बराबर क्या आ जाएगा रूट दो गुणा रूट तीन बराबर रूट छः और ये रूट तीन माइनस एक बटे यहाँ से आ जाएगा रूट दो गुणा रूट दो, ये आ जाएगा दो, दो दूनी चार और तीन माइनस एक भी दो ही आएगा, चार दूनी आठ। तो ये हमारा आंसर आ गया रूट अंडर सिक्स रूट में छः और ब्रैकेट में रूट तीन माइनस एक बटे आठ। नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारे पास बचा है एग्जाम्पल नंबर पाँच। तो सॉल्यूशन करते हैं एग्जाम्पल नंबर पाँच का। इसमें सिद्ध करना है तीन टेन स्क्वायर तीस डिग्री माइनस चार बटे तीन साइन स्क्वायर साठ डिग्री माइनस एक बटे दो कोसेक स्क्वायर पैंतालीस डिग्री प्लस चार बटे तीन साइन स्क्वायर नब्बे डिग्री बराबर आना चाहिए एक बटे तीन। तो यहाँ से हम इसी का मान रख लेते हैं तीन टेन स्क्वायर तीस डिग्री, टेन स्क्वायर तीस डिग्री का मान होता है, टेन तीस का मान होता है एक बटे रूट तीन, तो इसका कर देते हैं स्क्वायर माइनस चार बटे तीन और साइन स्क्वायर साठ का, साइन स्क्वायर साठ रखना है तो यहाँ हो जाएगा साइन साठ का मान रूट तीन बटे दो और इसका कर देते हैं स्क्वायर माइनस एक बटे दो कोसेक स्क्वायर पैंतालीस, कोसेक पैंतालीस का मान रूट दो इसका स्क्वायर प्लस चार बटे तीन और यहाँ से आएगा साइन नब्बे का मान तो एक और एक का कर देते हैं स्क्वायर। यहाँ से देखेंगे तीन गुणा एक बटा रूट तीन का स्क्वायर आ जाएगा एक बटा तीन माइनस चार बटा तीन गुणा ये आ जाएगा रूट तीन का स्क्वायर तीन बटे दो दूनी चार, एक बटा दो गुणा रूट दो का स्क्वायर आएगा दो प्लस चार बटा तीन और एक का स्क्वायर तो एक है, इसको रहने देते हैं। तो यह तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ भी ये पूरा पूरा कैंसिल हो जाएगा, ये चार कैंसिल, तीन से तीन कैंसिल और ये दो से दो भी कट जाएगा। तो यहाँ पे बच गया हमारे पास एक माइनस एक माइनस एक प्लस चार बटे तीन, तो ये एक से एक एक कट जाएगा, जीरो आ जाएगा, बच गया हमारे पास चार बटा तीन माइनस एक बराबर आ जाएगा। एलसीएम लेने पे एलसीएम लिया तीन, तो चार माइनस चार माइनस तीन आ जाएगा, तो बराबर आ जाएगा एक बटा तीन। यही हमको दिया है कि सिद्ध करना था, तो ये सिद्ध हो चुका है, एक बटा तीन आ चुका है, तो हम लिख देते हैं इति सिद्धम। स्टूडेंट्स नेक्स्ट हमारे पास है एग्जाम्पल नंबर सिक्स, सेवन और एट। तो एग्जाम्पल नंबर सिक्स ने दिया हुआ है टेन थ्री एक्स बराबर साइन पैंतालीस, टेन तीन एक्स बराबर साइन पैंतालीस कोस पैंतालीस प्लस साइन तीस डिग्री हो तो एक्स का मान ज्ञात करना है। हमको ये टेन थ्री एक्स में में जो एक्स जो है इसका मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पे लिखते हैं हम टेन तीन एक्स बराबर साइन पैंतालीस का मान होता है एक बटा रूट दो, ऐसे ही कोस पैंतालीस का मान एक बटा रूट दो होता है और साइन तीस का मान होता है एक बटा दो। यहाँ पे टेन थ्री एक्स टेन तीन एक्स बराबर आ जाएगा एक बटा रूट दो और एक बटा रूट दो गुणा होके एक बटा दो आएगा और ये एक बटा दो पहले का जैसे के जैसे है। तो टेन थ्री एक्स तीन एक्स बराबर आ जाएगा एक बटा दो प्लस एक बटा दो, आधा और आधा मिलके एक हो जाएगा, तो यहाँ पे लिख देते हैं एक। तो अब हमको यहाँ पे क्या करना है कि टेन थ्री एक्स लिखा हुआ है बराबर एक है, तो इस एक को टेन के ही त्रिकोणमितीय अनुपात में लिखना पड़ेगा और टेन का त्रिकोणमितीय अनुपात में एक जो होता है और टेन पैंतालीस का मान होता है, इसलिए हम इसको लिख सकते हैं टेन पैंतालीस। तो यहाँ से ये आएगा हमारे पास टेन तीन एक्स बराबर टेन पैंतालीस। तो यहाँ पे अब क्या करना है, टेन टेन काटना नहीं है, यहाँ पे कंपेयर करते हैं कि जब त्रिकोणमितीय अनुपात समान होते हैं तो कोण भी समान होंगे। तो हम यहाँ पे कोणों को समान कर देते हैं, तो ये कोण हो जाएगा तीन एक्स बराबर पैंतालीस। तो यहाँ पे तीन एक्स बराबर आ गया पैंतालीस डिग्री, तो एक्स बराबर आ जाएगा पैंतालीस डिग्री बटे तीन बराबर पंद्रह डिग्री। तो पंद्रह डिग्री यहाँ पे हमारा आ जाएगा आंसर। अब नेक्स्ट देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर छः सात, क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। यदि साइन ए प्लस बी बराबर एक है तथा कोस ए माइनस बी बराबर रूट तीन बटे दो है, जहाँ पर ए प्लस बी का मान जीरो से नब्बे के बीच में है और ए बी से बड़ा है, तो हमको ज्ञात करना है ए और बी के मान क्या होंगे। तो जैसा हमने क्वेश्चन नंबर छः को किया है वैसे ही सात के लिए सॉल्यूशन करेंगे। सात के लिए सॉल्यूशन में क्या होगा, साइन ए प्लस बी बराबर एक दिया हुआ है, तो साइन को एक को साइन के ही त्रिकोणमितीय अनुपात में लिखना पड़ेगा और एक जो साइन का त्रिकोणमितीय अनुपात होता है वो होता है नब्बे डिग्री। तो ये लिख सकते हैं हम साइन ए प्लस बी बराबर साइन नब्बे डिग्री, क्योंकि साइन नब्बे डिग्री का मान होता है एक, तो यहाँ पे एक को लिखते हैं साइन नब्बे डिग्री। अब यहाँ से फिर से हम तुलना करेंगे दोनों को, साइन ए प्लस बी बराबर साइन नब्बे, तो A plus B A plus B त्रिकोणमितीय अनुपात समान है तो कोण भी समान होने चाहिए। यहाँ से आ जाएगा ए प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री, इसको बोल देते हैं समीकरण नंबर एक। इसी तरीके से हम लिखेंगे कोस ए माइनस बी बराबर रूट तीन बटे दो। यहाँ पे फिर से लिखना है कि कोस ए माइनस बी बराबर रूट तीन बटा दो। रूट तीन बटा दो जो होता है वो कोस में किसके लिए वैल्यू होती है, तो ये होती है कोस तीस के लिए। तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम रूट तीन बटा दो को कोस में ही कोस तीस डिग्री। तो यहाँ से फिर से तुलना करने पे दोनों तरफ तो कोणों का मान समान हो जाएगा, जैसे कि त्रिकोणमितीय अनुपात समान है, तो ए माइनस बी बराबर तीस डिग्री आ जाएगा। और ये आगे समीकरण नंबर दो। अब समीकरण एक और दो को हल करेंगे और ए और बी का मान निकालेंगे। तो ए प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री, ये समीकरण एक है, और ए माइनस बी बराबर तीस डिग्री, ये समीकरण नंबर दो है। तो यहाँ से हम समीकरण एक और दो को जोड़ने पर, समीकरण एक व दो को जोड़ने पर, एक व दो को जोड़ेंगे तो बी से बी कट जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा दो ए, टू ए बराबर नब्बे और तीस जोड़ के हो जाएगा एक सौ बीस, तो एक सौ बीस, तो ए बराबर आ जाएगा साठ डिग्री। तो ए बराबर साठ डिग्री का मान हम ए या बी कोई एक और दो समीकरण को इसी से भी रख रख सकते हैं। तो एक में रखने पर ए बराबर साठ डिग्री समीकरण एक में रखने पर, तो एक में रखेंगे साठ डिग्री, तो साठ डिग्री प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री, तो यहाँ से बी का मान आ जाएगा नब्बे डिग्री माइनस साठ डिग्री, तो बी बराबर आ जाएगा तीस डिग्री। अतः ए और बी के मान जो हमारे निकल के आए हैं वो है ए बराबर साठ डिग्री और बी बराबर तीस डिग्री, तो ये हो जाएंगे हमारे उत्तर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन एट, एट का solution. यहाँ पे दिया हुआ है साइन तीस प्लस टेन पैंतालीस माइनस कोसेक साठ बटे सेक तीस प्लस कोस साठ प्लस कोस पैंतालीस कोट पैंतालीस का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे इन हम इनके मान रख देते हैं। साइन तीस, साइन तीस होता है एक बटे दो प्लस टेन पैंतालीस होता है एक माइनस कोसेक साठ, कोसेक साठ का मान जो होता है ये होता है दो बटे रूट तीन। सेक तीस, सेक तीस का मान निकल के आएगा दो बटे रूट तीन प्लस कोट कोस साठ, कोस साठ का मान आता है हमारे पास एक बटे दो प्लस कोट पैंतालीस भी एक आता है। तो यहाँ से हमारे पास ये बन के आ जाएगा एक प्लस एक बटा दो, एक और आधा जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा तीन बटे दो, ये आ गया तीन बटे दो माइनस दो बटे रूट तीन बटे, यहाँ से ये, ये भी तीन बटे दो हो जाएगा एक और आधा जुड़ के, तो ये तीन बटे दो प्लस दो बटे रूट तीन। अब इन दोनों में से हम ले लेते हैं, लघुत्तम ले लेते हैं, एलसीएम लेने पे ये बन जाएगा तीन रूट तीन माइनस दो दूनी चार बटे दो रूट तीन और नीचे आएगा ये दो रूट तीन, तीन रूट तीन माइनस चार, ये दोनों एक दूसरे से कट जाएंगे। उसके बाद में हमारे पास बचा क्या है, हमारे पास बचा है तीन रूट तीन माइनस चार, सॉरी यहाँ प्लस है, अपॉन तीन रूट तीन प्लस चार। अब यहाँ पे हम कर देंगे परिमेयकरण करने पर, तो यहाँ लिखते हैं परिमेयकरण से। तो परिमेयकरण करेंगे तो यहाँ क्या करना पड़ेगा, तीन रूट तीन प्लस चार लिखा हुआ है तो तीन रूट तीन माइनस चार से ऊपर नीचे गुणा करना पड़ेगा। तो ये तीन रूट तीन माइनस चार पहले का है और ये तीन रूट तीन प्लस चार जो हर में है, हम इसको रैशनलाइजेशन कर रहे हैं तो परिमेयकरण कर रहे हैं, तो ये आ जाएगा हमारे पास तीन रूट तीन माइनस चार बटे तीन रूट तीन माइनस चार। यहाँ पे a plus b a minus b बन जाएगा तो a square minus b square बन जाएगा और ऊपर बन जाएगा तीन रूट तीन माइनस चार का होल स्क्वायर। तो ये हो गया तीन रूट तीन माइनस चार का होल स्क्वायर बटे तीन रूट तीन का स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर। ये आ जाएगा, इसका स्क्वायर ओपन करेंगे तो तीन रूट तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर माइनस चार तीन बारह दूना चौबीस, चौबीस रूट तीन, दो ए बी बराबर चौबीस रूट तीन आ जाएगा बटे ये हो जाएगा, जब इसका स्क्वायर करेंगे तो तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस माइनस सोलह बराबर आएगा, ये हो जाएगा हमारे पास तीन तीन नौ तीन सत्ताईस प्लस सोलह माइनस चौबीस रूट तीन बटे सत्ताईस माइनस सोलह बराबर आ जाएगा ग्यारह। और यहाँ से ये बन के आएगा सोलह और सत्ताईस जोड़ेंगे तो ये जो आएगा तैंतीस तियालीस, तियालीस माइनस चौबीस रूट तीन बटे ग्यारह। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा तियालीस माइनस चौबीस रूट तीन बटे ग्यारह। तो इस तरीके से हमने देखा कि बेसिक त्रिकोणमितीय अनुपात का बेसिक और इसके जो आठों के आठों एग्जाम्पल है वो। अब इसके बाद में हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि त्रिकोणमितीय अनुपात से संबंधित जो प्रश्नावली हमारी प्रश्नावली नंबर छः है उसको कैसे सोल्व करते हैं। Thank you.